विजनौर पहुंचे प्रदेश की वन मंत्री डॉक्टर अरुन कुमार सिंग ने कलेक्चेट में प्रसास नेक पुलिस और वन विभाग के अधिकारियों के साथ तेंद्यों के बढ़ते हमलों को लेकर की समिक शब बैठक। विजनौर में गुलदार वे तेंद्यों का आतंग चरम पर 28 की सानों की हो चुकी है अब तक मौत प्रदेश की वन मंत्री बोले हर हाल में रोके जाए हमले गिरामिनों से की अपेल राप की समय खेतों की और ना चाएं फ़र यूपी के बिजनौर जनपत से जहां बिजनौर में गुलदार वे तेंद्यों के हमलों का मामला बलखनवू तक पहुच गया है प्रदेश के वन मंत्री डॉक्टर अरुण कुमार सिंग ने आज बिजनौर का दोरा किया और वन विभाग वे अन्य सम्मन्दित अधिकारियों के साथ एक विस्तरत समीक सा बैठकी इस दोरान वन मंत्री ने सबस्ट किया कि हर हाल में गुलदारों के हमले को रोकने के प्रियाज किये जाएंगे पिछले डیज़ साल में गुलदारों के हमलों से जिले में 28 ग्रामिनों की मौत हो चुकी है जबकि शेकरो लो गंभी रूप से खायल हो चुके हैं इस बढ़ते खतने के मदनजर गरामीन लगतार वन विभाग से सुरक्षा की मांग कर रहे हैं वन मंत्री डॉक्टर अरुन कुमार सिंग ने कलक्रेट में महत्मा विदूर सभागार में प्रसासनिक पुलिस और वन विभाग के अधिकारियों के साथ समिक्सा वैठक की उन्होंने कहा कि हम यहाँ इसलिए आयें ताकि गुलदारों के हमलों से और दुरगटना ने हो पिछले साल के तुलना में इस साल पिष्थिती हालके बेहतर है लेकिन हमें इन अकाश्मिक दुरगटना ओको पूरी तरह से रोकना होगा मंत्री ने कहा कि सभी संबंदिती विभागों काउ मिलकर लोगों को जागरू करने की आउशकता है उन्होंने गामीनों से अपील की कि वे रात के समय खेतों में न जाएं और सम्वेदिन सील गाओं में लाइट की वबस्ता बनाए रखें इसके अतरिकत रात के समय अकेले न जाएं और हाथ में लाठी डंडा लेकर चलें सोच के लिए जंगल में जाएं और जहां गुलदार के हमले जादा हो रहे हैं वहाँ वन विभाग पिंजरा लगाने का काम करें मंत्री ने यह भी कहा कि जिन छेत्रों में गुलदार के हमले हो रहे हैं वह गन्ने की फसल की परची को प्रात्मिक्ता दी जाए ताकि गन्ना जल्द काटा जा सके उन्होंने यह भी स्विकार किया कि गुलदारों की संक्या अपेक साक्रत अधिक है और आवश्यक्स अंसादनों की कमी नहीं होने दी जाएगी इसके लिए रेस्क्यू वैन भी तैनात की जाएगी ड़क्टर आरुन कुमार सिंग ने कहा कि सभी विभाग मिलकर इस समस्या को हल करने के लिए काम करेंगे और हर समब प्रियास करेंगे ताकि गुलदारों के हामलों से पूरी तरह से सोका जा सके लेकिन हमें इसको रोकना इजार नहीं करना है इसली बार की तरहां यहां कईड़ह सोई अक्으 बडर हमें आगे नहीं होने देना है और हमने सैह किया है फॉरस्स बिभाग पुलिस में हाग रेविन्यू हमारे पंचायवी राज शिक्षा बिभाग और सभी बगवों से मिलके हमें लोगों के अंदर awareness जागरीत करनी है कि अपने आप बचो, रात में अकेले दूकेले, जंगल के पास मत जाओ, रात में अकेले दूकेले, पानी लगाने, मत जाओ, खेट में और लाइट के लिए हमने कहा है, जहां पे इस तरह के से ज्यादा हो रहें, वहाँ पे लाइट रहे, रात में लाइट की कटोती वहाँ पर नहीं हो, और लोगों सिर्द कहा है, लाठी डंडा लेके चलो, अकेले मत जाओ, शौच के लिए जंगल में जाना, बिल्कुल नहीं ह जोना चाहिए हम तो पंजायती राज्यभाग से खास तोर से कहा है इस चीज को रोके अगर कोई जाता मिले उसे को ना करें मंत्री जी एक जो है बहराइच के लिए हम बहुत भी ज्यादा समय थे हम बहां पढ़कों वहां थे और हम आज रात में फिर पहुंचांगे और वहां के हम देख रहे हैं वहां के सिती पे पूरी निगार रख है और वहां पर अभी भी इंसिलन्स हुआ हम इसमे कोई कठोर न रोक हैगी वहां पर फोर्स पूरा लगा दिया गया है बाराटी में और भेजी गई है जगहें जगहें उसको भेडियों को रोकने का हर प्रयास किया जा रहा है यहां के लिए मैंने आपके बताया सबी विभागों के सहयोग से हमें गुल्दार को हर हालत में अटैक रोकना है और गंपर के खेत यहां हम पोशेश कर रहे हैं कि अभी जब अब कर ना शुरुव हो तो जंगल की तरफ के जो गन्फने के खेकते उनको पहले पढ़शी चर दे संगे लुख कर छाए यह समझारे जो जीडार इस पर पativos रुदर दो कर जा सके और हमारे आमारे राबल हम मंत्री जिस समय आप नूर पुड़ते हैं मेडा की तरफ कुछ चलेते उची समय चात्र को पर गुलदार का हमला हुआ रायल हुआ है आज ही की कटना इसमें क्या करेंगे तुरंट कारवाई करांगे कहला काम तो वह अस्पताल में भड़ती है कौंसे अस्पताल में हम उसके इलाज की अच्छी द्यक्षी व्यवस्ता करांगे और देखेंगे कि इस तरह के इंसीडेंस द्ना हो जहां पर इंसीडेंस हुआ है उसके आसपार पिजड़न रगवाएंगे और रोक ठाम करेंगे और उसको पकड़ेंगे अच्छा बंस निकल कर जू जो है यहां प और वहां पर पानी भर गय और बहुत प्यान यहां प्रमनेंट कर रहे हैं यहां पएदा हुए हैं और यही थो यहीं कर रहे हैं हम इसकी रोक चाहरं का पूरा प्रियास कर रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं है लेकिन गुल दार हैं बहुत ज्यादा इनकी एक्सेप संक्या नहीं मालूम लेकन जितनी संक्या हम सोच रहे हैं उसे ज्यादा ही निकलनके कम नहीं किस से बनाएं हम आपको अपना नमबर देना आप हमें टेलिफोन कर दें जहां संसादनों की कमी है मैं एनिमल कंफ्रेक्ट में संसादनों की कमी को आले नहीं आने दिया जाएगा यहां पर हम रेफ्यू बहें लगवाएंगे यहां पर रोग ठाम के लिए और जो भी कर सकते ह मिलता है कि यह प्रत्पूरा है उसके आप जिसका परिवाल का कमाने वाला सब्सक्राइब बढ़ जाता है तो क्या आप जो कह रहे हैं इस बात को हम खुद विचार कर रहे हैं जो बात को हम खुद विचार कर रहे हैं मैं आपकी बात मैंता हम खुद विचार कर रहे हैं अधे के स्री बिजनो